पूरी दुनिया अब तक इस्राइल और हमास का जो युद चल रहा है उसकी destructive जो images थी जिस तरीके की विद्वनसक तस्वीरे निकल कर सामने आई थी कोई अब तक भूल नहीं पाया चाहिए रश्या युक्रेन का युद हो या फिर इस्राइल और हमास का युद हो लेकिन इन स समझें कि युद्रोई जो है वहाँ है अगर शौट में समझा जाता है जो हमास कब्स है वह तो खूती विद्रोईयों का है, यहां तक कि यमन के कुछ जगाई जहां पर यमन की सरकार की चलती है, बाकी जगापर हूती विद्रोईयों का ही चलता है, जिस तरीके से हम हमास का भी देख चुके हैं, लेकिन इन सब के बीच में समझें कि आकिर यह लडाई की हमास के युद के वक्त ही रख दी गई थी जस तरीके से लगातार हूती विद्रोही जो है वो ये बात कह रहे थे कि हम हमास के सपोर्ट में हैं अब हमास के सपोर्ट में है तो क्या कुछ किया गया रिसल लाल सागर लाल सागर वो जगा जहां पर सबसे जादा तेल का आयात न उनके जंगी जाजों कहने के जो शिप्स वहाँ पर तैना थे उनको निशाना बराना शुरू कर दिया। 20 से जादा हमले जो हैं वो जंगी जाजों पर किये गए। बार-बार जो है ये कोशिश की जाती रही तमाम देशों की तरफ से कि हूती विद्रोही जो है वो समझ जाए कि वो जो है बार-बार उन्हें कोशिश की जाती रही बार-बार बात करने की कोशिश की जाती रही चाहे वो भारत हो अमारिका हो ब्रिटेन हो चीन हो फ्रांस हो क यह डिसाइड किया गया कि अब हूती विद्रोईयों को जो है सबक सिखाना होगा तो यमन में घुसकर जो है अमेरिका और बिटेन ने एक ओपरेशन चला यह तस्वीर आप देखें दरसले जो प्लेंट टेक ओफ होता हुआ आप देख रहे हैं यह अमेरिका और बिटेन का सह ठिकाने वह होते हैं जहापर लोग रहते हैं यानि कि जहाँ पर हूती विद्रोही जो है वो लगाता रह रखी है उनको लेकर अब यह कोशिश की जाती रही लेकिन इन सब के बीच में आप यह समझें कि अब ऐसे में इसका असर जो है वो दुनिया पर क्या होगा क्योंकि तेल आयात निर्यात की बात करें तो सबसे बड़ा वैपारिक शित्र जो है वो तेल का ही है ये बात हर कोई जानता है लेकिन अब जब इतने जादा जंगी जहाज़ों को निशाना बनाएगी और अब जब अमारिका और ब्रिटेन साथ आकर ये उपरेशन कर रहे हैं तो जाह जदा बढ़ सकती है